दोस्तों, कितने लोग कहते हैं कि फर्स्ट और सेकंड गियर में गाड़ी चलाते समय ब्रेक लगाना है तो कैसे लगाना है, क्योंकि जब हमें ब्रेक लगाना होता है तो थोड़ा सा परेशानी होता है। तो देखिए, मैं आपको बताऊंगा आपको अपनी गाड़ी में फर्स्ट और सेकंड गियर में ब्रेक कैसे लगाना है। लेकिन दोस्तों, बताने से पहले आप लोगों से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आपको वीडियो अच्छा लगे, जानकारी अच्छा लगे तो वीडियो को प्यारा सा लाइक कर देना। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आप मेरे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए जानते हैं आपको अपनी गाड़ी में फर्स्ट और सेकंड गियर में ब्रेक कैसे लगाना है। दोस्तों, ब्रेक दो प्रकार से लगाया जाता है। पहला, पहला यह है कि आपको अपनी गाड़ी में इमरजेंसी ब्रेक लगाना होता है। मान लो आप गाड़ी चला रहे हैं और आपके सामने अचानक कोई आ जाता है तो आपको अपनी गाड़ी में इमरजेंसी ब्रेक लगाना है। उस समय आपको ये नहीं देखना है कि गाड़ी का पहले क्लच प्रेस करें या गाड़ी का स्पीड कम करें। अगर अचानक कोई आ गया तो आपको बस अपने गाड़ी का ब्रेक प्रेस कर देना है ताकि गाड़ी रुक जाए, गाड़ी आपका बंद हो जाए या कुछ भी हो, लेकिन आपको गाड़ी बस रोकना है। ये सब सोचने का टाइम नहीं रहता है इमरजेंसी में। तो दोस्तों, इमरजेंसी की बात हो गया। अब बात करते हैं कि आपको नॉर्मल फर्स्ट और सेकंड गियर में अपने गाड़ी को रोकने के लिए ब्रेक कैसे लगाना है। तो देखिए, अगर आप अपनी गाड़ी मानो फर्स्ट गियर में चला रहे हैं तो आपको गाड़ी रोकना है, तो सबसे पहले आपको ये सोचना होता है कि गाड़ी मेरा रोकना है तो कहाँ तक जाके रुकना चाहिए। पहले आपको ये डिसाइड कर लेना है गाड़ी आपका 10 फीट पे रोकना है कि 15 फीट पे रोकना है। उस हिसाब से आपको फर्स्ट गियर में, देखिए फर्स्ट गियर की स्पीड बहुत कम होती है। अगर आपको मान लो 10 फीट पे रोकना है, 10 फीट आगे जा कर के रोकना है, तो आपको 10 फीट पहले ही गाड़ी का क्लच अच्छे से दबा लेना है। अगर आप एक बिगनर हैं तो आपको ये सब करना है। अगर आप पुराने DRIVER हैं तो कोई फ़र्क ही नहीं गिरता है, आप अपने हिसाब से कंट्रोल कर सकते हैं। तो आपको 10 फीट पहले ही गाड़ी का क्लच प्रेस कर देना है और हल्का सा ब्रेक पर पैर रख लेना है, गाड़ी को जाने देना है। आपको रोकना नहीं है, जाने देना है। अगर आपको ज़रूरत है तो आप अपने गाड़ी का ब्रेक प्रेस कर सकते हैं हल्का हल्का, गाड़ी धीरे धीरे स्लो होगा। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि मेरी गाड़ी वहाँ तक जाके धीरे धीरे एकदम स्लो हो जाएगा, फिर उसके बाद आप अच्छे से ब्रेक लगा देंगे, गाड़ी रुक जाएगा, तो आपको ब्रेक लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर समझो आपको 2-3 फीट आगे जा कर के ही गाड़ी को रोकना है तो आपको तुरंत गाड़ी का क्लच दबाना है, उसके बाद ब्रेक प्रेस करना है, थोड़ा सा ज़्यादा प्रेस करना है, तो आपका गाड़ी जल्दी कंट्रोल हो जाएगा, जल्दी से रुक जाएगा। उसी प्रकार से आपको अपनी गाड़ी सेकंड गियर में भी रोकना है। आपकी गाड़ी मान लो सेकंड गियर में चल रही है और आपको ऐसा लगता है कि मुझे अपनी गाड़ी 15 फीट दूर जाने के बाद रोकना है, सामने आपको देखकर डिसाइड करना है कि गाड़ी कितनी दूर पे रुकना है, तो उसी हिसाब से आपको अपने गाड़ी का क्लच 10-15 फीट पहले ही प्रेस कर देना है और हल्का सा ब्रेक पर पैर रख लेना है, गाड़ी को जाने देना है। गाड़ी आपकी जाती रहेगी। अगर आपको ऐसा लगता है कि जहां मेरी गाड़ी रुकनी चाहिए उससे और आगे निकल जाएगा, तो आप ब्रेक को थोड़ा सा और ज़्यादा प्रेस करें ताकि आपका गाड़ी जल्दी कंट्रोल हो सके। जल्दी कंट्रोल हो जाएगा और गाड़ी की स्पीड जल्दी कम होगा तो आपको अपने हिसाब से गाड़ी रोकने का मौका मिल जाएगा। तो दोस्तों, आपको इस बात का हमेशा ध्यान देना है कि गाड़ी आपको पहले रोकना कहाँ है, उसके बाद गाड़ी का क्लच आपको दबा लेना है और गाड़ी को जाने देना है। अगर आपको ऐसा लगता है गाड़ी आगे निकल जाएगा, गाड़ी फर्स्ट गियर में हो या सेकंड गियर में, आपको ऐसा लगता है गाड़ी ज़्यादा आगे निकल जाएगा, तो आपको थोड़ा सा ज़्यादा ब्रेक को प्रेस करके गाड़ी को कंट्रोल में लाना है। अगर आपको ऐसा लगता है कि मेरी गाड़ी वहाँ तक जाते जाते रुक जाएगी जहाँ तक मुझे रोकना है, तो आपको ब्रेक पर पैर रखना ही है और आपको ब्रेक प्रेस नहीं करना है। जब आपको जहाँ गाड़ी खड़ा करना है वहाँ आपकी गाड़ी पहुँच जाती है तो उसके बाद आराम से ब्रेक प्रेस कर देंगे आप, गाड़ी आपकी रुक जाएगी। तो दोस्तों, गाड़ी का ब्रेक एकदम स्मूथ प्रेस किया जाता है, कभी भी झटके में नहीं किया जाता है। और हाँ, एक बात मैं आपको और बताना चाहता हूँ कि एड़ी उठाकर कभी भी ब्रेक पर ना रखें पैर। अगर आप एड़ी उठाकर ब्रेक प्रेस करेंगे तो इमरजेंसी ब्रेक लग जाता है, गाड़ी में झटका लगता है। तो फ्लोरिंग पे आपका एड़ी टच होना चाहिए और पंजे से आपको ब्रेक प्रेस करना है। दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। अगर आप भी कोई सवाल पूछना चाहते हैं बिंदास पूछिए। तो चलिए मिलते हैं किसी और जानकारी के साथ। जय हिंद।